पकौड़ियाँ तो सभी लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद होती है और ख़ासकर ये बारिश के मौसम में या फिर ठंडी के मौसम में इसे ज़्यादातर लोग पसंद करते हैं। शाम को चाय के साथ हो या फिर चटनी के साथ हो, पकौड़ी खाना किसे नहीं पसंद होता है। आपने प्याज की, लौकी की, बैंगन की, आलू की पकौड़ी तो खाई होगी। आज हम लेके आए हैं बहुत ही स्पेशल खिचड़ी की पकौड़ी। क्या आपने कभी इसका नाम सुना है? तो आज सुन लीजिए फ्रेंड। आज इस कुरकुरी और क्रिस्पी पकौड़ी को हम बनाएँगे बिल्कुल आसान तरीके से। इसे हम खिचड़ी से बनाएँगे। जो आपके घर में खिचड़ी बनती है नॉर्मल उसी खिचड़ी से बनाएँगे। जब खिचड़ी घर पे बनाते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ खिचड़ी हमारी बच जाती है, तो चलिए हम उसका रीयूज कर लेते हैं। यकीन नहीं मानेंगे फ्रेंड कि इसे आपने खिचड़ी से बनाया है। ये खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है, साथ ही कुरकुरी होने के साथ क्रिस्पी भी है। इस पकौड़ी को मैंने दो तरह की चटनी के साथ सर्व किया है, जिसकी वीडियो मेरे चैनल पे आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। इस पकौड़ी को आप नॉर्मल केचप के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, उसके साथ भी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। Hey guys, welcome back to Dhanu R kitchen. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए इस आसान सी चावल के यानी कि खिचड़ी की पकौड़ी को बनाना शुरू करते हैं। अक्सर फ्रेंड हम लोग जब खिचड़ी बनाते हैं तो वो शाम हो या दोपहर हो, कभी ना कभी जब बनाते हैं तो खिचड़ी हमारी थोड़ी बहुत अक्सर बच जाती है, जिसे हम लोग अक्सर क्या करते हैं कि उसे फेंक देते हैं। तो आज हम, हम इसका रीयूज कर लेंगे, इसकी बनाएंगे स्पेशल कुरकुरी क्रिस्पी चावल की पकौड़ियाँ। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पे खिचड़ी बनाई थी और खिचड़ी हमारी यहाँ पे इतनी सारी बच गई। अगर आपकी खिचड़ी जो है गीली है तो उसे पीसने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। यहाँ पे मेरी सूखी हुई है, तो चलिए अब इसे मिक्सर जार में हम डाल लेंगे। साथ ही इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। अब जार का ढक्कन लगा के हम इसे पीस लेंगे। इसे बिल्कुल फाइन पेस्ट नहीं बनाएंगे, बस थोड़ा सा इसे दरदरा पीसेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने इसे पीस लिया है, इसे बिल्कुल भी पेस्ट मैंने नहीं बनाया है। तो चलिए फ्रेंड, इसे मैंने पीस लिया है। अब एक क्या करेंगे, हम एक बड़े बर्तन में इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने जिसमें हम आटा वगैरह गूंथते हैं उस बर्तन को लिया है और उसमें खिचड़ी को हम ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच बेसन। बेसन की जगह आप यहाँ पे रवा या फिर कॉर्नफ्लोर का यूज कर सकते हैं। ये अच्छी बाइंडिंग के लिए यहाँ पे मैं यूज़ कर। साथ ही अब हम इसमें डालेंगे ढेर सारी सब्जियां। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ी प्याज लिया और इसे लंबे लंबे पीस स्लाइस में कट कर लिया है। सारी सब्जी को काटने से पहले इसे पानी से अच्छे से मैंने एक से दो बार धुल लिया है। तो यहाँ पे दो आलू लिए थे मीडियम साइज और इसे भी लंबे लंबे पीसेस में मैंने कट कर लिया है। एक यहाँ पे लाल शिमला मिर्च लिया है जिसे मैंने पतले पतले पीसेस में कट कर लिया है।
यहाँ पे तीखे के लिए मैंने हरी मिर्ची का यूज़ किया है तो यहाँ पे मैंने चार मिर्ची लिया और इसे अच्छे से पानी से धुल के छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। सभी सब्जियों को पकौड़ी के बैटर में डाल देंगे। अब ऐड करेंगे हम मसाले तो आधा चम्मच जीरा यूज़ किया है, साथ में इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। पकौड़ी हमारी चटपटी बने तो इसके लिए आधा चम्मच यहाँ पे चाट मसाला यूज़ किया, आधा चम्मच इसमें जीरा पाउडर यूज़ किया है और वन फोर चम्मच यहाँ पे गरम मसाला यूज़ चम्मच यहाँ पे नमक डाल देंगे, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स। खिचड़ी में पहले से नमक मैंने डाल रखा था तो नमक अपने स्वाद के अनुसार डाला। अब इसे अच्छे से मिक्स कर खिचड़ी मैंने सूखी बनाई थी तो यहाँ पे हम थोड़ा सा पानी डाल लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए पकौड़ी का बैटर रेडी है। तो अब चलते हैं गैस की तरफ़। गैस में मैंने एक कढ़ाई रखी है और यहाँ पे सरसों का तेल पहले से गर्म कर रखा है। अब यहाँ पे हम उंगलियों की सहायता से थोड़ा थोड़ा सा बैटर लेंगे और तेल में डाल देंगे। आपको फ्रेंड जैसी पकौड़ी खाना पसंद है, आप छोटी बड़ी वैसे साइज़ में पकौड़ी बना के यहाँ पे तैयार कर सकते हैं। आप ध्यान रखने वाली बात ये है कि यहाँ पर अगर आप खिचड़ी को थोड़ा गीला बनाए हैं तो उसमें पानी बिल्कुल भी ऐड ना करें। यहाँ पे गैस का फ्लेम हम बिल्कुल मीडियम रखेंगे और इसे उलटते पलटते अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड, यहाँ पे हमारी पकौड़ी बढ़िया से बन के तैयार हो गई हैं। तो चलिए अब इसका में ऑयल को स्ट्रेन करते हुए इसे हम निकाल लेंगे। यकीन नहीं मानेंगे फ्रेंड, ये बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और कुरकुरी लगती है। यहाँ पर फ्रेंड मैंने एक बार में जितनी पकौड़ी बनाई थी उसको मैंने तेल को रिलीज़ कर दिया, उसके बाद निकाल दिया है। तो चलिए इसी प्रोसेस से हम बाकी की पकौड़ियाँ बना के तैयार कर लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, साथ ही मेरी वीडियो को देखना आपको थोड़ा बहुत भी पसंद है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर सेम प्रोसेस से मैंने दूसरी बार भी पकौड़ी बना के तैयार कर लिया है। एक बार आप इस तरह से पकौड़ी की इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, ये आपके घर में बच्चे बड़े सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। यहाँ पे सारी पकौड़ी बना के मैंने तैयार कर ली। तो अब चलते हैं सर्विंग के प्रोसेस में। तो यहाँ पे मैंने एक प्लेट ली है, अब हम इसमें इस पकौड़ी को सर्व करेंगे। तो देखिए फ्रेंड, ये लग रही है ना बहुत ही ज़्यादा कुरकुरी और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी। ये फ्रेंड पकौड़ी बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। आपके घर में ये सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो फ्रेंड एक बार इस तरह से मेरी ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और फीडबैक हमें ज़रूर बताइएगा कि ये पकौड़ी की रेसिपी आपको कैसी लगी। ये अंदर तक बिल्कुल पकी हुई है। तब तक फ्रेंड आप इंजॉय करिए इस पकौड़ी की रेसिपी को। तो फिर मिलते हैं हम किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड बाय बाय।